Hello students, welcome to Abhilakshya academy. Abhilakshya academy में आप सभी का स्वागत है और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सिलॉक्स का पार्ट थ्री। इसमें तीन स्टेटमेंट वाले आज हम क्वेश्चंस करेंगे, जिसमें तीन तरह की स्टेटमेंट्स होती हैं। पिछले वाली वीडियो में हमने दो तरह की स्टेटमेंट करी थी और जो फर्स्ट वाली वीडियो थी हमने उसमें कॉन्सेप्ट समझा था। अगर आपने बाकी की दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो आई बटन पर क्लिक करके आप उसको देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखते हैं पहला क्वेश्चन। देखो यहाँ पर क्या होता है कि स्टेटमेंट दे दी जाते हैं। पिछले वीडियो में आपने दो दो तरह की स्टेटमेंट करी थी, उसमें क्या करना था, जैसे ज्वाइनिंग करनी पड़ती थी, दो स्टेटमेंट्स को ज्वाइन करना पड़ता था तो आप आसानी से कर लेते थे। अब ज्वाइनिंग कैसे होगी आप उसको देखे हो, ठीक है। स्टेटमेंट तो दो ही ज्वाइन होंगी आपस में। अब इसमें सिलेक्शन हमें करना पड़ेगा कि किन किन को आपस में ज्वाइन करना है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखो पहला क्वेश्चन ये रहा, क्वेश्चन ये रहा आपका, some butters are honey, some honeys are breads, all breads are jams. और कंक्लूजन दिए हुए तीन आपको, ठीक है। और ये CHSL चौबीस पाँच दो हजार बाईस का क्वेश्चन है। तो देखते हैं। देखो सबसे पहले क्या करते हैं, कंक्लूजन पढ़ते हैं और उस कंक्लूजन को हम चेक करते हैं स्टेटमेंट के अंदर कि क्या वो है या नहीं, ठीक है। देखो some jams are some honey, हमने जैसे बताया था कि जहां पर कुछ नहीं होता वहां पर आप हमेशा क्या पढ़ोगे, सम। तो some jams are some honey, तो हमने कहा जैम कहां पर है और हनी कहां पर है, तो हमने कहा कि दो स्टेटमेंट ऐसी सेलेक्ट करो जिसमें कुछ ना कुछ कॉमन हो। तो हमने कहा जैम ये रहा और हनी ये रहा, ठीक है। जैम और हनी की स्टेटमेंट हमें दो मिल गई। अब देखो कि क्या ये ज्वाइन हो सकते हैं, हमने कहा बिल्कुल कि यहाँ पर जो ब्रेड है और यहाँ पर जो ब्रेड है वो कॉमन है और इन दोनों के में से किसी भी एक के पास ऑल या नो में से कोई ना कोई है, मतलब ऑल है। तो स्टेटमेंट कुछ इस तरह से बनेगी, जो हनी के साथ है वो हनी रहेगा, जो हनी के साथ है वो सम ही रहेगा। यहाँ पर सम हनी आर जैम्स, ठीक है। ये दोनों आपस में क्या हो गए, ज्वाइन हो गए कॉमन वाली एलिमेंट वाली कंडीशन से, ठीक है। अब यहां पर देखो पूछा क्या गया है, some jams are some honey, हमने कहा सम जैम्स, बिल्कुल some jams are some honey, ये फर्स्ट वाला बिल्कुल करेक्ट है, ये वाला कंक्लूजन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। अब देखो next, all honeys are some butters, all honeys are some butters. Honey और बटर की अगर मैं बात करूं, हनी और बटर की अगर मैं बात करूं तो वो दोनों एक ही स्टेटमेंट में है, हनी और butter. All honey are some butter, तो क्या यहाँ पर हनी के पास ऑल है? हमने कहा नहीं, यहाँ पर हनी के पास सम है और सम को आप ऑल बोल नहीं सकते। तो यहाँ पर ये वाला कंक्लूजन बिल्कुल गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर पूछा गया था क्या हनी के पास ऑल है, हमने कहा यहाँ पर हनी के पास ऑल नहीं है, तो ये गलत हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, some jams are some butters, ठीक है। अब जैम और बटर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आप देखोगे बटर तो फर्स्ट वाले में है और जैम लास्ट वाले में है, और इन फर्स्ट और थर्ड वाले में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो आप याद रखो कि जब आपने इन दोनों, देखो इन दोनों स्टेटमेंट को ज्वाइन करा था तो क्या ये स्टेटमेंट बनी थी? बिल्कुल, some honey are some jam. अब इस स्टेटमेंट में जो ये स्टेटमेंट बनी है, इस वाली स्टेटमेंट में और फर्स्ट वाली स्टेटमेंट में कुछ ना कुछ तो कॉमन है। क्या कॉमन है? हनी। देखो यहाँ पर भी हनी है और यहाँ पर भी हनी है, लेकिन दोनों भी हनी, दोनों ही हनी के पास ऑल या नो नहीं है। इसका मतलब बटर और जैम आपस में नहीं ज्वाइन होंगे और नहीं ज्वाइन होंगे तो ये क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा और आंसर क्या आ जाएगा? ओनली कंक्लूजन वन फॉलोज। ठीक है, उम्मीद है आपको ये समझ आया होगा। देखो ज्वाइनिंग कैसे करनी है, कभी कभी क्या होता है, जैसे इन दोनों का क्वेश्चन आ गया तो कर लिया हमने, इन दोनों का आ गया तो कर लिया। अगर फर्स्ट और थर्ड का क्वेश्चन आया, ठीक है, तो आपको क्या करना है, पहले कोई भी दो स्टेटमेंट ज्वाइन कर लो और फिर उसको तीसरी स्टेटमेंट के साथ ज्वाइन करोगे। ठीक है, फर्स्ट और सेकंड को ज्वाइन करके आपने कोई एक स्टेटमेंट बनाई या तो ठीक है, उसको फिर तीसरे के साथ ज्वाइन करो। अगर फर्स्ट और सेकंड नहीं ज्वाइन हुई तो फिर वो तीसरे के साथ भी ज्वाइन नहीं होगी। ठीक है, अगर बीच में कहीं भी ब्रेक लग गया तो फिर वो आगे ज्वाइन नहीं होगी। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं तो देखो ऑल पेंसिल्स आर इरेजर, ये क्वेश्चन आपने पढ़ लिया। कंक्लूजन क्या पूछ रहा है आपसे, ये देखो all compasses are some eraser. अब देखो कंपासेस कहाँ हैं और इरेजर कहाँ हैं, तो हमने कहा ऐसे दो स्टेटमेंट सेलेक्ट करो जिसमें कुछ कॉमन हो। हमने कहा इरेजर ये रहा और कंपासेस ये रहा। ठीक है, क्या इन दोनों ही स्टेटमेंट में, सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट में कुछ कॉमन है? हमने कहा कुछ कॉमन है, बिल्कुल। क्या शार्पनर और शार्पनर कॉमन है। अगर शार्पनर शार्पनर कॉमन है तो शार्पनर के पास क्या ऑल है? किसी भी एक के पास हाँ है। ठीक है, हमने कहा ऑल है तो इसका मतलब ज्वाइन तो हो जाएगा क्या, all compasses are some eraser. तो यहां पर हम लिख लेते हैं ऑल कंपासेस आर इरेजर्स। ठीक है, ऑल कंपासेस आर इरेजर्स, ये स्टेटमेंट आपकी बन जाएगी। अब देखो all compasses are some erasers हैं, all compasses are some erasers है, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जैसा चाहिए था वैसा हमें स्टेटमेंट के अंदर मिल गया। अब नेक्स्ट अगर बात करें तो some compasses are some pencils, some compasses are some pencils. देखो कंपासेस कहां पर है, कहीं ना कहीं थर्ड वाली स्टेटमेंट में है और पेंसिल केवल फर्स्ट वाली स्टेटमेंट में और कहीं पर भी नहीं है। देखो फर्स्ट और थर्ड ज्वाइन ही नहीं हो सकती ऐसे तो, क्योंकि फर्स्ट और थर्ड में कुछ कॉमन नहीं है। लेकिन हम क्या करेंगे, हमने क्या करा है कंपासेस और इरेजर, मतलब हमने सेकंड और थर्ड को ज्वाइन करके एक स्टेटमेंट बनाई थी ये वाली। ठीक है, अब क्या करेंगे, अब क्या करेंगे हम फर्स्ट वाली जो स्टेटमेंट थी और इस वाली स्टेटमेंट के साथ ज्वाइन कर लेते हैं। देखो कैसे, हमने कहा all pencils are some erasers, all compasses are some eraser, कहीं ना कहीं दोनों में ही इरेजर्स कॉमन है। अगर इरेजर कॉमन है दोनों में ही, देखो इरेजर यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी है, अगर इरेजर कॉमन आ रहा है तो क्या किसी भी एक इरेजर के पास ऑल या नो है? हमने कहा नहीं, ऑल या नो तो नहीं है। अगर इरेजर के पास ऑल या नो नहीं है तो हम क्या करेंगे फिर?
ये ज्वाइन ही नहीं हो सकते, तो कंपास और पेंसिल की जो कंक्लूजन है वो क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, बिल्कुल। चलो next, some erasers are some compasses. क्या इरेजर्स और कंपासेस की कोई स्टेटमेंट है? हाँ बिल्कुल, ये रही हमारी जो बनाई थी। तो सम इरेजर्स, देखो some erasers are some compasses, some erasers are some compasses, और ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो आंसर क्या आ जाएगा इसमें, only conclusions first and third follows. ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको ये करने हैं। ठीक है, तीन स्टेटमेंट आ जाए, चार स्टेटमेंट आ जाए, घबराना नहीं है। पहले दोनों को ज्वाइन करो, फिर उसको तीसरे के साथ ज्वाइन करो, फिर उसको चौथे के साथ ज्वाइन करो, तो कहीं ना कहीं ज्वाइनिंग होती चली जाएगी। ठीक है, चलो नेक्स्ट, इस तरह की all books are copies, no copy is pen, some erasers are book. Conclusion क्या पूछ रहे हैं, some copies are some erasers. तो कॉपी कहाँ पर है और इरेजर कहाँ पर है? तो हमने कहा देखो कॉपी तो ये भी है, यहाँ पर भी है, और इरेजर यहाँ पर भी है। ठीक है, एक तो ये रहे हमारे। अब इन दोनों में शायद कुछ कॉमन है भी नहीं। देखो कहीं ना कहीं कॉपी और इरेजर की अगर मैं बात करूं, हाँ देखो फर्स्ट में कॉपीज है और थर्ड में इरेजर्स है, और कॉपीज और इरेजर की बात पूछ रहा है तो कहीं ना कहीं दोनों ही स्टेटमेंट्स में बुक्स कॉमन है। कहीं ना कहीं दोनों ही स्टेटमेंट में क्या है, बुक्स कॉमन है। और बुक्स के पास अगर मैं बात करूं, बुक्स के पास ऑल भी है, तो ज्वाइन तो हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट ज्वाइन होगी। और क्या स्टेटमेंट बनेगी आपकी, some erasers are some copies. Statement क्या बनेगी, सम इरेजर्स आर कॉपीज। ठीक है, ये स्टेटमेंट आपकी बन जाती है, सम इरेजर्स आर कॉपीज। अगर मैं बात करूं तो some copies are some eraser पूछा है, तो सम कॉपीज तो है ही यहां पर, क्योंकि जिसके आगे कुछ नहीं होता उसके आगे क्या होता है, सम होता है। Some copies are some erasers, ये बिल्कुल करेक्ट है, फर्स्ट वाला बिल्कुल करेक्ट आ रहा है। ठीक है, कोई डायग्राम की जरूरत नहीं है यहाँ पर किसी भी तरह की। ठीक है, चलो, some pens are some books, some pens are some books. अब देखो अगर मैं बात करूं पेन की और बुक की, तो पेन ये रहा और बुक ये रहा, और दोनों में कहीं ना कहीं कॉपी या कॉपीज कॉमन है। ठीक है, अब अगर मैं बात करूं क्या ये दो स्टेटमेंट जुड़ सकती हैं, तो हमने कहा बिल्कुल जुड़ सकती हैं, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट में एक ना एक एलिमेंट कॉमन है जो कि कॉपी है। ठीक है, कॉपी कॉपी कॉमन है, और कॉपी के पास ऑल या नो में से कुछ है, मतलब नो है यहाँ पर, तो ज्वाइन हो जाएगा। पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर ज्वाइन करेंगे, स्टेटमेंट बनेगी क्या, ऑल बुक्स। देखो पहले पॉजिटिव वाला पार्ट लेना था, आर नॉट पेन लेना था। ठीक है, लेकिन जब मैंने कहा था कि ऑल और नॉट एक साथ आ जाता तो इसका मतलब क्या हो जाता है, नो बुक इज पेन. तो इस तरह की हमारी स्टेटमेंट बनेगी। और जब पेन और बुक की स्टेटमेंट नेगेटिव बनी है तो कहीं ना कहीं कंक्लूजन सेकंड वाला गलत हो जाएगा, बिल्कुल। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं, no eraser is a pen, no eraser is a pen. अब देखो अगर मैं बात करूं, इरेजर यहां पर है और पेन कहां पर है, इसमें है, इन दोनों में कुछ कॉमन नहीं है। तो हम क्या करेंगे, जो स्टेटमेंट हमने बनाई हुई है, एक तो ये वाली स्टेटमेंट बनाई हुई है एक तो हमने ये वाली स्टेटमेंट बनाई है और एक ये, तो जो बनाई हुई है क्योंकि कहीं ना कहीं पहली दूसरी या दूसरी तीसरी या फर्स्ट और थर्ड को ही ज्वाइन किया गया होगा, तो हम इसको क्या करेंगे, इनका सहारा लेंगे और इन दोनों, इसमें और इसमें देखो कुछ कॉमन है, हमने कहा हाँ बिल्कुल इन दोनों में बुक्स कॉमन है, इन दोनों में बुक्स कॉमन है और पेन और इरेजर ज्वाइन हो पाएंगे। कैसे? क्योंकि बुक और बुक कॉमन है, नो भी है बुक के पास, तो स्टेटमेंट पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर चलेंगे, तो स्टेटमेंट क्या बनेगी, सम इरेजर्स, पॉजिटिव से मैंने कहा था पॉजिटिव वाले पार्ट से शुरू करना है, ठीक है, some erasers are not pen, some erasers are not pen, इसका मतलब ये नेगेटिव तो है लेकिन सम नॉट वाले में एज इट इज ठीक होनी चाहिए, ठीक है, तो इसका मतलब ये वाला भी गलत हो जाएगा और आंसर क्या आ जाएगा, only conclusion first follows. CHSL 25/5/2022 का क्वेश्चन है ये, लेटेस्ट क्वेश्चन चल रहे हैं बिल्कुल, आप ध्यान रखो इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं अब टीसीएस में। पहले दो दो स्टेटमेंट आती थी, अब तो तीन स्टेटमेंट, ज्यादातर तीन स्टेटमेंट आ रही है, ठीक है, तो इन चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखना है। चलो नेक्स्ट चलते हैं। All ants are beetles, no beetle is frog, some frogs are bugs, ठीक। अब कंक्लूजन क्या पूछ रहा है, some bugs are some ants. हमने कहा बग्स कहां पर है और एंट्स कहां पर है, हमने कहा ये रहा एंट और ये रहा बग्स, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड में कुछ कॉमन नहीं है क्योंकि यहाँ पर बीटल है और यहाँ पर फ्रॉग है। तो क्या एक काम कर लेते हैं, इन दोनों को ज्वाइन कर लेते हैं, जो नई स्टेटमेंट बनेगी उसको तीसरी के साथ ज्वाइन कर लेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। बीटल बीटल कॉमन है, नो भी है, तो स्टेटमेंट तो बनेगी all ants are not frog. इसका मतलब मैं एक साथ लिख लेता हूं उनको ज्वाइन करके, नो एंट इज, क्योंकि ऑल भी आ गया और नो, नो भी आ गया, तो नो एंट इज क्या बनेगा, फ्रॉग। ये स्टेटमेंट हमारी बन गई है। अब हमें इसको तीसरे के साथ बनाना है। हमने कहा इसमें और इसमें फ्रॉग तो कॉमन है, दोनों में फ्रॉग तो कॉमन है, लेकिन किसी भी फ्रॉग के पास ऑल या नो नहीं है, तो इसका मतलब एंट और बग्स ज्वाइन नहीं हो पाएंगे, तो नहीं होंगे, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। इतना आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, no bug is a beetle, no bug is a beetle. अब क्या ये दोनों ज्वाइन होंगे? देखो किस किस के बारे में पूछ रहा है वो, बग और बीटल के बारे में पूछ रहा है। बग और बीटल, बीटल ये रहा और बग ये रहा, फ्रॉग फ्रॉग कॉमन है लेकिन फ्रॉग के पास ऑल या नो नहीं है, तो इसका मतलब बग और बीटल ज्वाइन नहीं होंगे, ये भी गलत हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, no frog is an ant, no frog is an ant. हाँ, एंट और फ्रॉग की स्टेटमेंट बनी थी हमारी, नो वाली स्टेटमेंट बनी थी, इसका मतलब जब नो वाली बनती है तो सारे के सारे कंक्लूजन क्या हो जाते हैं आपके, बिल्कुल करेक्ट हो जाते हैं। सारे के सारे कंक्लूजन क्या हो जाते हैं, बिल्कुल करेक्ट हो जाते हैं, नेगेटिव वाले, ठीक है। तो इसका मतलब आंसर क्या आ जाएगा, ओनली कंक्लूजन थर्ड फॉलोज, ठीक है।
इतनी जल्दी ये क्वेश्चंस होंगे आपके, ठीक है। यहाँ पर मेरे को समझाने में थोड़ा सा आप समय ले रहा हूँ मैं आपसे, ठीक है, क्योंकि मैं समझा रहा हूँ यहाँ पर। जब आप खुद करोगे इसको प्रैक्टिस करके तो आपका टाइम बहुत कम लगेगा। अगर मैं इसको इंडिविजुअली करने लग जाऊं, किसी और का ध्यान ना रखूं, तो ये क्वेश्चन बहुत जल्दी हो जाएंगे, क्योंकि मुझे किसी को समझाना नहीं है, किसी को एक्सप्लेन नहीं करना है, तो कहीं ना कहीं आपका समय कम लगेगा, ठीक है। चलो next, no pink is yellow, no yellow is white, all red are yellow, ठीक है, स्टेटमेंट हमारे पास है। अब कंक्लूजन पूछ रहा है no red is pink, no red is pink. अब देखो रेड कहाँ है और पिंक कहाँ है, रेड ये रहा और पिंक ये रहा, क्या इन दोनों में कुछ कॉमन है? हाँ, येलो येलो कॉमन है, ठीक है। अब देखो ध्यान से, इस क्वेश्चन में एक एक्सेप्शन दिया और एक्सेप्शन को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक्सेप्शन को आप ध्यान रखोगे कैसे? देखो जब भी इस तरह की एक स्टेटमेंट आ जाती है, no A is B and no C, sorry all A, all A या ऑल सी आर बी, ठीक है। अब आप ध्यान दो यहाँ पर, जब भी इस तरह की क्वेश्चन आता है, देखो एक ही एक्सेप्शन है ज्वाइनिंग का, वो ये है, ठीक है। उस टाइम पे मैंने जानबूझकर आपको ये बात नहीं बताई थी, क्योंकि जब ये क्वेश्चन आएगा तभी आप इसको याद रख पाओगे, ठीक है। अब देखो एक्सेप्शन में क्या है कि जब भी इधर नो होता है और इधर ऑल होता है और यहाँ पर दोनों एलिमेंट कॉमन होते हैं, ध्यान रखना, बिल्कुल यही फॉर्मेट आपको हमेशा ध्यान रखना है। जब भी एक के आगे नो होगा और एक स्टेटमेंट ऑल वाली होगी और राइट हैंड साइड वाले दोनों एलिमेंट क्या रहेंगे, कॉमन रहेंगे, जिनके पास दोनों के पास क्या रहेगा, सम, तो ये दोनों आपस में जुड़ जाएंगी, हमेशा जुड़ जाएंगी। और स्टेटमेंट पॉजिटिव से negative, all C are not A, इसका मतलब नो सी इज ए, ये ज्वाइन हो जाएंगी। मतलब बी के पास कॉमन एलिमेंट होते हुए भी बी के पास यहाँ पर ऑल या नो नहीं है, लेकिन फिर भी ये ज्वाइन हो जाएगा। ये एक एक्सेप्शन है इस, इस वाली स्टेटमेंट का, तो ये हमेशा आपको ध्यान रखना है। तो देखो यहाँ पर भी ऐसे ही था, पिंक और रेड को ज्वाइन करना था, येलो येलो कॉमन था, येलो के पास ऑल या नो नहीं था। इसका मतलब अब हमारे पास एक स्टेटमेंट बनेगी, नो पिंक इज येलो या all no red is pink, तो नो रेड इज पिंक, ये एक स्टेटमेंट बनेगी। देखो ये इसी कंडीशन का क्वेश्चन है, एक्सेप्शन है ये, ठीक है। एक्सेप्शन अगर मैं उस टाइम पे बताता तो आप कंफ्यूज हो जाते, ठीक है, कि केवल एक ही एक्सेप्शन है, ठीक है, कि यहाँ पर कॉमन एलिमेंट के पास ऑल या नो ना होते हुए भी ये ज्वाइन हो जाते हैं। बस केवल शर्त क्या है, एक के पास नो, एक के पास ऑल, या कॉमन वाले के पास चाहे कुछ ना हो, ठीक, ये ज्वाइन हो जाएंगे। चलो तो स्टेटमेंट हमारी बनी नो रेड इज पिंक, तो इसका मतलब ये वाला कनेक्ट जो आपकी कंक्लूजन है वो करेक्ट है। Next, next no red is white, no red is white. अगर मैं बात करूं वाइट एरा और रेड एरा बिल्कुल कॉमन कॉमन है, और नो येलो के पास नो भी है, कॉमन एलिमेंट है नो येलो, और येलो के पास नो भी है, तो स्टेटमेंट बनेगी पॉजिटिव से negative, all red are not white, इसका मतलब no red is white, no red is white, इसका मतलब ये भी कंक्लूजन बिल्कुल करेक्ट है, ध्यान रखो बिल्कुल। No white is yellow, no white is yellow, no yellow is white है, तो इसका मतलब जो अगर येलो और व्हाइट की नो वाली स्टेटमेंट है नेगेटिव, तो नेगेटिव सारी क्या रहती है इस केस में, सारी करेक्ट रहती हैं, तो ये भी करेक्ट है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, all the conclusions follow, option number D. ठीक है, ध्यान रखोगे ये सीजीएल ग्यारह चार बाईस का क्वेश्चन है। इस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं, एक्सेप्शन भी आपको ध्यान रखना है। ये केवल एक लौती एक्सेप्शन है जिसमें ज्वाइनिंग का वो जो कॉमन वाला एलिमेंट वाला केस है वो एक्सेप्ट हो जाता है, मतलब वो हट जाता है वहां पर, लेकिन फिर भी वो ज्वाइन होता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट, नो सम, देखो स्टेटमेंट है some printers are coolers, no cooler is telephone, all machines are telephones. ठीक है, देखो कंक्लूजन क्या पूछ रहा है, some printers are some machines, some printers ये रहा, प्रिंटर्स ये रहा, और मशीन्स कहाँ पर है, कहीं ना कहीं नीचे है। तो क्या हम इन दोनों को ज्वाइन कर सकते हैं? बिल्कुल ज्वाइन कर सकते हैं। देखो इन दोनों को अगर मैं ज्वाइन करूं तो स्टेटमेंट बनेगी, देखो कूलर कूलर कॉमन है, नो भी है, तो स्टेटमेंट बनेगी some cool, some printers are not telephone. ठीक है, some printers are not telephone. ये इसलिए बनी क्योंकि नेगेटिव इसलिए बनी क्योंकि जब पॉजिटिव नेगेटिव जुड़ती है तो हमेशा एक नेगेटिव स्टेटमेंट फॉर्म होती है। तो प्रिंटर और मशीन, प्रिंटर और टेलीफोन का ये स्टेटमेंट बनती है। अब टेलीफोन टेलीफोन यहाँ पर कॉमन तो है इस वाले में और इस वाले में, लेकिन प्रिंटर और मशीन ये आपस में जुड़ नहीं पाएंगे, तो इसका मतलब ये गलत हो जाएगा क्योंकि टेलीफोन या दोनों में टेल, दोनों टेलीफोन के पास ऑल या नो नहीं है। ठीक है, चलो अब बात करते हैं मशीन और कूलर की। No machine is a cooler, no machine is a cooler. देखो कूलर और मशीन की अगर मैं बात करूं, कूलर ये रहा, मशीन ये रहा, क्या ये ज्वाइन होंगे? हाँ होंगे बिल्कुल, क्योंकि टेलीफोन के पास कॉमन नहीं है, कॉमन कॉमन एलिमेंट है, ऑल या नो नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं इन दोनों के पास तो नो और ऑल है, तो इसका मतलब स्टेटमेंट बन जाएगी all machines are not cooler, मतलब no machine is, no machine is cooler. ठीक है, तो हमारा ये वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, no machine is a cooler, तो इसका मतलब ओनली सेकंड कंक्लूजन करेक्ट।
ठीक है, ध्यान रखोगे इस बात का। ये एक्सेप्शन देखो बार बार आ रही है, देखो इसमें भी ये लग गई, ये वाला एक्सेप्शन, इन दोनों में एक्सेप्शन लग रही है। इन दोनों को ज्वाइन जब करोगे तो आप टेलीफोन राइट में है, दोनों के पास ऑल या नो नहीं है, लेकिन इधर जो है लेफ्ट में जिनको ज्वाइन करना है उनके पास ऑल या नो है। चलो स्टेटमेंट की बात करें दोबारा से, all fruits are some leaves, some mangoes are rotten, all rotten are fruits, conclusion some leaves are rotten. ठीक है, इस तरह से दिए हुए हैं। चलो स्टार्ट करते हैं। देखो some leaves are some rotten, ठीक है जी, लीव्स कहाँ पर है, ये रहा, रॉटन कहाँ पर है, ये भी है और ये भी है, लेकिन हम नीचे वाला लेंगे क्योंकि दोनों में फ्रूट कॉमन है। ठीक है, दोनों ही स्टेटमेंट में क्या है, फ्रूट कॉमन है। तो जब फ्रूट फ्रूट कॉमन है और फ्रूट के पास ऑल भी है तो हम ये कह सकते हैं स्टेटमेंट ज्वाइन हो जाएगी, all rotten are some leaves, all rotten are leaves. ठीक है जी, तो some leaves are some rotten, some leaves are some rotten, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फर्स्ट वाला कंक्लूजन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, देखो अब क्या है हमारे पास, some mangoes are some fruits है, some mangoes are some fruits है। तो देखो मैंगो ये रहा और फ्रूट ये रहा, कहीं ना कहीं रॉटन रॉटन कॉमन है और दोनों के पास किसी भी एक के पास ऑल या नो है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, some mangoes are some fruits, statement बन जाएगी क्या, some mangoes are some fruits. ठीक है, ये स्टेटमेंट बनती है तो इसका मतलब सेकंड वाला भी हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट आ जाएगा। फर्स्ट वाला तो हमारे पास ये करेक्ट था ही क्योंकि कहीं ना कहीं some leaves are some rotten, some leaves are some rotten बन गया। ठीक है, अब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, all leaves are either rotten और मैंगोज, सारी की सारी जो लीव्स हैं वो या तो रॉटन है, ठीक है, या वो मैंगोज हैं। ठीक है, अब देखो अगर मैं बात करूं all leaves are rotten, all leaves तो नहीं है यहाँ पर, ऑल लीव्स आर रॉटन तो नहीं है, चलो गलत हो गया। All leaves are mangoes, all leaves are mangoes है क्या, ऑल लीव्स आर मैंगोज। देखो अगर मैं इन दोनों को ज्वाइन करूं और लीव्स और मैंगोज को, तो लीव्स और मैंगो की अगर मैं स्टेटमेंट बनाऊं अगर हमारे पास, देखो पहली बात तो ये गलत हो गई कि ये तो नहीं है, ठीक है, मैंगोज को चेक करना पड़ेगा, हो सकता है वो हो जाए। ठीक है, चलो एक बार देख लेते हैं लीव्स और मैंगोज की स्टेटमेंट, लीव्स और मैंगो की स्टेटमेंट। तो हमने कहा कि भाई एक काम कर लेते हैं, ये दोनों ज्वाइन नहीं हो रहे हैं क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ कॉमन है नहीं, तो हम क्या करेंगे इसमें और इसमें इन दोनों में ये जो नई स्टेटमेंट बनी है, ये वाली और ये वाली स्टेटमेंट जो नई बनाई है आपने, इन दोनों में रॉटन है, रॉटन के पास ऑल भी है, तो सम मैंगोज आर आपके पास लीव्स बन जाएगा, लेकिन सम मैंगोज बनेगा लीव्स के पास भी नहीं, तो इसका मतलब ये भी गलत हो जाएगा। ठीक है, अब हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, फर्स्ट और केवल सेकंड, ऑन ओनली फर्स्ट और सेकंड, इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट रहेगा। ठीक है, तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखो अब यहाँ पर क्या बोल रहा है, स्टेटमेंट दी हुई है all flowers are some blue, all blues are some green, no good is green, no good is red. ठीक है, अब देखो कंक्लूजन क्या पूछ रहा है, no red is a flower. ठीक है, no red is a flower. अब रेड कहाँ पर है, ये रहा, और फ्लावर कहाँ पर है, ये रहा। तो इन दोनों को फर्स्ट और थर्ड को अगर मैं ज्वाइन करूं तो डायरेक्टली तो नहीं कर सकता क्योंकि दोनों में कुछ कॉमन नहीं है। तो हम क्या करेंगे, पहले एक दूसरे को फर्स्ट और सेकंड को ज्वाइन कर लेते हैं, उससे जो स्टेटमेंट बनेगी उसको तीसरे के साथ ज्वाइन करेंगे। तो स्टेटमेंट देखो, अगर मैं इन दोनों को देखूं तो फ्लावर और गुड ज्वाइन हो पाएंगे क्या, हमने कहा ब्लू ब्लू कॉमन है, ऑल भी है, तो स्टेटमेंट बनेगी ऑल फ्लावर आर गुड. ठीक है, ये बन गई हमारे पास। अब इसको तीसरे के साथ जोड़ लेते हैं। देखो गुड गुड कॉमन है दोनों में, दोनों में ही गुड गुड कॉमन है। ये देखो गुड ये रहा, ये गुड है और गुड गुड कॉमन है, और यहाँ पर गुड के पास नो भी है। तो स्टेटमेंट तो बनेगी पॉजिटिव से नेगेटिव की ओर, all flowers are not red बनेगी, all flowers are not red, इसका मतलब नो फ्लावर इज रेड. ठीक है, नो फ्लावर इज रेड और नो रेड इज फ्लावर ठीक हो जाएगा, क्योंकि जब नेग फ्लावर और रेड की नो वाली स्टेटमेंट बनती है तो नेगेटिव सारी की सारी क्या हो जाएंगी आपकी, करेक्ट हो जाएंगी। नेक्स्ट देखो, no red is blue, no red is blue. ठीक है, अब अगर मैं बात करूं रेड और ब्लू की, रेड और ब्लू की अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं गुड गुड कॉमन है, यहाँ पर नो भी है, तो all blue are not red, all blue are not red बनेगी, तो इसका मतलब no blue is red, no blue is red, ये स्टेटमेंट आपकी बन जाएगी। इसका मतलब ये भी करेक्ट हो जाएगी क्योंकि नेगेटिव सारी ठीक हो जाएंगी ब्लू और रेड की। ठीक है, नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, some good are some flower, some good are some flower, some good, देखो सम गुड ये रहा एक स्टेटमेंट बनी थी, some good are some flower, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और some good are some blue, some good, some good ये रहा और सम ब्लू, ये भी बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब सारे के सारे कंक्लूजन करेक्ट हैं, all conclusion first second third and fourth are correct, follow. ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको करने हैं, Venn Diagram की कोई जरूरत नहीं है आपको बिल्कुल भी। नेक्स्ट देखो, सीजीएल तेरह चार दो हज़ार बाईस मॉर्निंग के शिफ्ट का क्वेश्चन है। कंक्लूजन देखो दो ही है लेकिन स्टेटमेंट तीन है। फार्मर और टैक्स पेयर की बात कर रहा है, फार्मर और टैक्स पेयर की, ठीक है जी, फार्मर और टैक्स पेयर की, फार्मर ये रहा, टैक्स पेयर पेयर ये रहा, दोनों में एम्प्लॉयज कॉमन है, तो क्या ये ज्वाइन होंगी? बिल्कुल होंगी, क्योंकि एम्प्लॉयज एम्प्लॉयज कॉमन है और एम्प्लॉयज के पास क्या है, ऑल भी है, तो इसका मतलब अगर ये ज्वाइन होंगे तो some tax payer are farmer बोल सकते हैं, और इस हिसाब से ये गलत हो जाएगा क्योंकि स्टेटमेंट आपकी क्या बनेगी, पॉजिटिव स्टेटमेंट बनेगी, तो ये गलत हो जाएगा। Next, some farmers are tax payer, some farmers are tax payer, some farmers are tax payer, ये बिल्कुल करेक्ट है भाई, क्योंकि जैसे वहां पर चाहिए थी वैसे ही मिल गई, ऑप्शन नंबर ए, मतलब ओनली कंक्लूजन टू फॉलोज। तो इस तरह से आपको ये करना है, ध्यान रखना है, Venn Diagram की कोई जरूरत नहीं है, बस जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया उसका ध्यान रखना है। और कॉन्सेप्ट आपको कौन सी वीडियो में बताया मैंने, फर्स्ट वाले में बताया, नेगेटिव मैंने सेकंड वाले में शुरू किया है, तो इसको आप करो, ठीक है, अच्छे से करो इसको बढ़िया से। चलो नेक्स्ट देखो, all colours are some pens, colours कहाँ पर है, ये रे, पेन कहाँ पर है, ये रहा, इन दोनों में देखें क्योंकि दोनों में नहीं, इसमें नहीं है कॉमन, कलर्स यहाँ पर है और हमें चाहिए पेन, पेन ये रहा, क्योंकि दोनों में पेंसिल कॉमन है, फर्स्ट और थर्ड में पेंसिल कॉमन है और पेंसिल के पास ऑल भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, स्टेटमेंट ज्वाइन हो जाएगी सम पेन्स, पेन्स के साथ सम है तो सम पेन्स आर कलर्स हो जाएगा, क्या आ जाएगा, कलर्स हो जाएगा। और यहाँ पर पूछा गया ऑल कलर्स है कि, हमने कहा नहीं ऑल कलर्स नहीं है, ये गलत हो जाएगा बिल्कुल। Next, some colours are some pencils, some colours, some colours बिल्कुल आर सम पेंसिल्स, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ऑल को आप सम बोल सकते हो। Next, some papers are some pen, some papers are some pen, बिल्कुल ठीक है, तो इसका मतलब सेकंड और थर्ड आपका बिल्कुल करेक्ट है, option number C, only conclusion second and third बोलो। तो इस तरह से आपको ये ध्यान रखना है, अच्छे से करो बिल्कुल। ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है बिल्कुल, जो अभी 2022 में ही आ रहे हैं, टीसीएस के पैटर्न पर ये है बिल्कुल, तीन तीन स्टेटमेंट के क्वेश्चंस आ रहे हैं, बढ़िया से पढ़ना है एकदम, ठीक। नेक्स्ट देखो, some engineers are police officers, some engineers are police officers, तो हमने कहा इंजीनियर और पुलिस ऑफिसर की बात हो रही है, तो इंजीनियर और पुलिस ऑफिसर कहाँ पर हैं, हमने कहा ये रहे, ये रहा इंजीनियर और ये पुलिस ऑफिसर, ठीक है जी। क्या ये ज्वाइन होंगे? बिल्कुल होंगे, क्योंकि डॉक्टर डॉक्टर कॉमन तो है और डॉक्टर के पास नो या ऑल भी नहीं है, लेकिन जिसको ज्वाइन करना उनके पास तो नो और ऑल है, वो एक्सेप्शन वाला केस है ये, तो इसका मतलब स्टेटमेंट बनेगी क्या, all engineers are not police या नो इंजीनियर इज पुलिस, ठीक है, नो इंजीनियर इज पुलिस, ये स्टेटमेंट बनेगी। और some engineers are police officer की अगर मैं बात करूं तो ये गलत हो जाएगा क्योंकि स्टेटमेंट आपकी नेगेटिव बनी है और पॉजिटिव कंक्लूजन गलत है। No engineer is police officer, no engineer is police officer, ये बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि वही स्टेटमेंट बनी। Some doctors are some engineers, some doctors ये रहा, some doctors are some engineers, ये बिल्कुल करेक्ट है, तो इसका मतलब सेकंड एंड थर्ड आपका बिल्कुल करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर डी।
ठीक है जी, इस तरीके से आपको ये करना है, ध्यान रखना है आपको, बस इतना ही ध्यान रखना है, इससे ज़्यादा रखोगे तो फिर क्या पेपर निकलेगा। चलो next, no plum is an apricot, all lemons are apricots, all grapes are lemons. Conclusion दिए गए हैं सारे, ठीक है, चेक करते हैं। No apricot is a grape, apricot कहाँ पर है, देखो वही सेलेक्ट करें जिसमें कुछ कॉमन हो, ठीक है। एप्रिकॉट ये रहा और ग्रेप्स ये रहा, ठीक है। सेकंड और थर्ड में कहीं ना कहीं एप्रिकॉट और ग्रेप्स दिए हुए हैं, दोनों में लेमन है, ऑल भी है, तो स्टेटमेंट बनेगी ऑल ग्रेप्स आर एप्रिकॉट्स। तो ये स्टेटमेंट पॉजिटिव है, तो ये नेगेटिव गलत हो जाएगा। Next, no grape is a plum, no grape is a plum. देखो अगर मैं बात करूं प्लम ये रहा और ग्रेप्स ये रहा, इस इन दोनों को तो ज्वाइन कर ही नहीं सकते क्योंकि कुछ कॉमन नहीं है। लेकिन हमने क्या करा था अभी अभी, इन दोनों को ज्वाइन करा था और उसके थ्रू एक स्टेटमेंट बनाई थी, तो हम इसको इससे ज्वाइन कर लेते हैं क्योंकि दोनों के पास क्या है, एप्रिकॉट एप्रिकॉट है, दोनों के पास क्या है, एप्रिकॉट है, और यहाँ पर भी एप्रिकॉट है, लेकिन इनके पास ऑल या नो नहीं है। लेकिन जिनको ज्वाइन करना है ग्रेप्स को और प्लम को, उनके पास ऑल और नो है। अगर उनके पास ऑल और नो है तो स्टेटमेंट क्या बनेगी, all grapes are not plum, मतलब नो ग्रेप इज प्लम। ठीक है जी, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मैं हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव जोड़ता हूँ, ठीक है, तो पॉजिटिव से नेगेटिव ही जोड़ना है आपको, ठीक है। आप ये भी बोल बोल सकते हो कि नो प्लम इज ग्रेप बोलो, नहीं, क्यों बोल रहे भाई, आदत जैसी बनाओगे फिर वैसी बन जाएगी, जहाँ असल में पॉजिटिव से नेगेटिव की जरूरत पड़ेगी वहां भी आप गलत कर दोगे, ठीक है। तो एक जैसी आप आदत बनाओ। No lemon is plum, lemon और प्लम की अगर मैं बात करूं तो ये ज्वाइन हो जाएंगे लेमन और प्लम, बिल्कुल एप्रिकॉट कॉमन तो है, लेकिन यहाँ पर सम और ऑल नहीं है, लेकिन इनके पास ऑल और नो है, तो स्टेटमेंट बनेगी all lemons are not plums, मतलब नो लेमन इज प्लम। ठीक है जी, तो ये भी आपका करेक्ट है। Some plums are some lemons, plum और लेमन की जो स्टेटमेंट है वो एक पॉजिटिव स्टेटमेंट और नेगेटिव है, तो इसका मतलब प्लम्स और लेमन ये गलत हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं सेकंड एंड थर्ड ही आपका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखो, some animals are some animals are leopards, conclusion है, some leopards are lions, some elements animals are tigers. Some animals are leopards, animal कहाँ पर है, ये रहा, और लेपर्ड्स कहाँ पर है हमारे पास, ये रहा, और कहीं एलिमेंट और नेपाल लेपर्ड्स नहीं है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अगर इन दोनों को ज्वाइन करना है तो पहले एक काम कर लेते हैं, पहले फर्स्ट और सेकंड को ज्वाइन कर लेते हैं, उससे जो स्टेटमेंट बनेगी उसको तीसरे के साथ ज्वाइन कर लेंगे। तो देखो टाइगर टाइगर कॉमन है, ऑल भी है, तो स्टेटमेंट बनेगी सम लायन आर लेपर्ड्स।
ठीक है जी, फर्स्ट और सेकंड को देखो टाइगर टाइगर कॉमन थे, ऑल भी था, तो सम लायंस आर लेपर्ड्स, ये एक स्टेटमेंट बन गई हमारी। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, इसको तीसरे के साथ ज्वाइन कर लेते हैं, क्योंकि लॉयन लॉयन दोनों में कॉमन है, दोनों में लॉयन कॉमन है देखो, और लॉयन के पास ऑल भी है। ठीक है, तो अब हमारी स्टेटमेंट क्या बनेगी, some leopards are some elements और animals, some leopards are animals. ठीक है, तो some leopards are some lions, देखो some animals are some leopards, some animals are some leopards, ये बिल्कुल करेक्ट है। Some leopards are some lion, some leopards are some lions, ये भी करेक्ट है। Some animals are some tigers, some animals are some tigers, ठीक है, some animals are some tigers. देखो अब क्या करेंगे, देखो जब हमें क्या करना है, एनिमल और टाइगर की बात कर रहा है, एनिमल और टाइगर की, ठीक है, इन दोनों को ज्वाइन करना है। तो एनिमल और टाइगर को अगर मुझे ज्वाइन करना है तो पहले क्या करा था, इन दोनों के साथ एक स्टेटमेंट बना दी थी मैंने, ये रही। अब उसको तीसरे के साथ, साथ भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है, या ये कहें हम कि अगर टाइगर और एनिमल को ज्वाइन करना है तो आप टाइगर लायन एनिमल और टाइगर को ज्वाइन करना है तो एनिमल ये रहा और टाइगर ये रहा। फर्स्ट और थर्ड में एनिमल और टाइगर दिया हुआ है और वहां पर लॉयन भी है कॉमन फर्स्ट और थर्ड में, और दोनों के पास, दोनों में से किसी के पास ऑल है। ठीक है, तो स्टेटमेंट बनेगी क्या, some tigers are some animals, some tigers are some animals, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हमारा आंसर क्या है, all conclusion first second and third follow, ये बिल्कुल करेक्ट आंसर आएंगे आपके, बिल, बिल, बिल्कुल एक्यूरेसी के साथ आपके इसके आंसर आएंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, some mobiles are laptops, some mobiles are laptops, all telephones are tablets, ये हम चेक करेंगे। चलो मोबाइल और लैपटॉप की बात हो रही है, मोबाइल कहाँ पर है, ये रहा, ये भी है, और लैपटॉप कहाँ पर है, ये रहा। ठीक है, तो हम उन्हीं में देखेंगे जिसमें कुछ कॉमन होगा। तो फर्स्ट और सेकंड और थर्ड में देखो मोबाइल और लैपटॉप है, टैबलेट्स कॉमन है दोनों में, लेकिन टैबलेट में किसी भी, किसी के भी पास ऑल या नो नहीं है, सम है दोनों के पास, तो इसका मतलब ये मोबाइल और लैपटॉप ज्वाइन नहीं होंगे तो गलत हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, all telephones are tablet, telephone और टैबलेट की अगर मैं बात करूं, टेलीफोन और टैबलेट की अगर मैं बात करूं तो ये रहे दोनों, दोनों में मोबाइल कॉमन है दोनों स्टेटमेंट्स में, ऑल भी है, तो स्टेटमेंट बनेगी some telephones are some tablets, some telephones are some tablet. अब देखो टेलीफोन के पास यहाँ पर सम है, यहाँ पर ऑल पूछ रहा है, तो ये गलत हो जाएगा। ठीक है, some telephones are some tablets, some telephones are some tablets, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो ओनली कंक्लूजन थ्री फॉलोज। ठीक है, बीस चार बाईस मॉर्निंग का क्वेश्चन है, ध्यान रखना ये।
लास्ट क्वेश्चन है बिल्कुल। Some locks are keys, no key is chain, all springs are chain. ठीक है, कंक्लूजन है some keys are some springs, no key is spring, no lock is spring. अच्छा क्वेश्चन है। Some keys are some springs, देखो की कहाँ पर है और स्प्रिंग कहाँ पर है। स्प्रिंग ये रहा, की ये रहा, ठीक है, दोनों में चेन कॉमन है, वही एक्सेप्शन वाला क्वेश्चन है। चेन चेन कॉमन तो है लेकिन यहाँ पर ऑल या नो नहीं है, लेकिन इधर नो या ऑल है, ठीक, दोनों है वहां पर। तो स्टेटमेंट बनेगी all springs are not key, इसका मतलब no spring is key, no spring is key. अगर स्टेटमेंट ये नेगेटिव बनती है तो फर्स्ट वाला गलत हो जाता है, क्योंकि की और स्प्रिंग की जो स्टेटमेंट है वो एक नेगेटिव स्टेटमेंट है और पॉजिटिव गलत हो जाएगा। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं सेकंड की, तो no key is a spring, no key is a spring, no key, अब देखो ये सही हो जाएगा, no spring is a key, no spring is a key. देखो no key is a spring अगर है तो ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ये बिल्कुल करेक्ट है। क्यों हो जाएगा? क्योंकि जब नेगेटिव की और स्प्रिंग की नेगेटिव है वो भी नो वाली, तो सारी ठीक हो जाएंगी फिर तो, ठीक है। और लास्ट देखते हैं, no lock is a spring, no lock is a spring, ठीक है, लॉक ये रहा और स्प्रिंग ये रहा और कहीं नहीं है। तो पहले इन दोनों को ज्वाइन कर लेते हैं, क्या स्टेटमेंट बनेगी? हाँ बिल्कुल बनेगी, some locks are not chain, some locks are not chain. अब उसको जब आप तीसरे के साथ ज्वाइन कर ही नहीं सकते कहीं ना कहीं, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा? ओनली सेकंड फॉलोज, ठीक है। तो इन चीजों को ध्यान रखना है, ये एक्सेप्शन जरूर ध्यान रखनी है आपको। देखो एक्सेप्शन के ऊपर कितने सारे क्वेश्चन आपको देखने को मिले, और ये बिल्कुल सीरीज में क्वेश्चन थे, सीजीएल के जो रिसेंट थे वही वाले क्वेश्चन थे बिल्कुल ये। उसमें एक्सेप्शन कितनी बार पूछ ली गई, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं इन अंदर अंदर एक्सेप्शन पूछी गई है। हो सकता है दो स्टेटमेंट ज्वाइन के बाद, ज्वाइन करने के बाद वो एक्सेप्शन आ जाए, ठीक है। तो आज की क्लास में इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट क्लास में हम पॉसिबिलिटी करेंगे और तीन पॉइंट में मैं पॉसिबिलिटी को ख़त्म करूंगा, ध्यान से देखना। और पहले अगर आपने वीडियोस नहीं देखी हैं तो फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों पार्ट आप देख लो, उसके बाद पॉसिबिलिटी अच्छे से करेंगे और वो समझ भी आएगी फिर, ठीक है। तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, थैंक यू। अगर आपको कोई भी, कोई भी वीडियो में अगर आपको लगता है कि कोई डाउट है या कोई सजेशन आप देना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, बिल्कुल आपका स्वागत है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, धन्यवाद।